आप देख रहे हैं न्यूज ओफ इंडिया ट्रूप सच्चाई का साथ नुज ओफ इंडिया ट्रूप घरेलू पशुपरन का मामला है जैसी की डॉंकी हैं उन तमाल चीजों के बारे में काफी समय से देख रहे हैं कि पिछले देट सो दो गंटे चल रही है और काफी एजुकेटिट किया जारा है जानकारी दी जाए यह सरकारी विभाब द्वारा और यह तमाम लोग जो हैं इस अचारी विभाब मैं शानकार्ट सब्सक्षित तो उसकी होता है मुझा करना रहती यह म्यनकार्ति नाम जो बीतेर में हैं यह लोग भी बादा आपकोasan में के बाताते हैं में ब्यूदी हैं बादा हुरिये भी आप जाने में नहीं वे सका रिमारों में सब माँ में और दोड़ति क्थल नहीं भी आहए रका सबसी वेर जानवरों नहीं हुए किसमें कि सबसे पहले ज़ए अवैर करना चाहिता हूँ इसमें कि सबसे पहले नाक से इसने तीन फार्म होती है तीन फार्म एक तो अगý is पार्म एक तो विर्त्री щоб एक बर कि और ऑंप्तरर इंगा ही निचर को अदर आताई एक कर एक सब देखते हैं कि लंग्स झाले सरके का दाने होते हैं जिसको कहते हैं पस- Begin cambiar हो जो भी आ जाए ओर यह लेंडर्ज सार्फरी और और विमारी Churchill में होते लेकिन जैसे ही इस तरह का सिंटम्स आता है कि क्यूटेनिस फॉर्म या कि दाने निकलते हैं या तिर इस्पैरेट्री फॉर्म जिसमें घरक्यावा जाती है तीसरा फॉर्म जो नैजर फॉर्म होता है जिसमें की नाख से फिलूरेंट डिस्चार्ज इसको फुर्टेंगे कि जैसा जैसा कि बच्चों की नाख बैती है पीली कलर्टी वैसे ही इसमें एक डिश्याज आता है तो तीसरा तीसरो सिंटम्स या तीसरी फॉर्म इसकी यह होती है इन तीनों फॉर्म में से किसी भी फॉर्म में अगर हमें सबसे पहले यह दिखता है कि इस तरह का कोई भी सि तो उसमें रिस्पारिति वार्म भी होगा, मतलब ररगर की आवाज भी आएगी, किसी में ररगर की आवाज आ सकती है, किसी में क्युटनियस पॉर्म मतलब दाने निदे की आएगी इसके लिए पुछना चाहता हूं कि इसमें इस बिमारी को एक आम आदवी, क्योंकि एक ही स्म्टम और अधर्स बिमारियों के भी हो सकते हैं, लेकिन इसके लिए कोई जस्टिफाइग कि कौन सा सिम्टम इग्जेक्ट इसके लिए हैं? इसके सिम्टम सबसे पहला जो मैं में बताया है नैजल डिचार्ज होएगा और क्युटेनियस फर्म जो की पस्फिल्ड दाने होंगे जो पस्फिल्ड पस्फिल्ड जो है जब से स्ट्रॉंग सिम्टम से जैसे ही आने लगे और अगर के आवास आतमे आ सकते हैं तो यह जैसे ही आने लगे तो आप समझ लीजए कि आपका गोड़ा इस बिवारी के लिए सस्पेक्टेड हो गया है सस्पेक्टेड हो गया है उसके बाद में जैसे ही इसके गोड़े के सिम्टम को देखते हुए हम सीरम सैंपल कलेट करके एनासी हिसार लैब में बेशते हैं और वहाँ से रिपोर्ट आती है रिपोर्ट आने के तुऱन राद अगर माली य हम ऐना लिजए पॉजिटिव रिपोर्ट आती है यHY सस्पेक्टेड रिपोर्ट आती है तो हम दुबारह सेंपलिंग करते हैं ताकि कि किसी भी तरह की मिस्क कॉमूरिकेसं की बजह से भोडा गलत हो जाए उसको मार दिया जाये तो हमगे दबारह सेंपलिंग के लिए बोलवा जाता है तो हम दबारह उसकी सैंप्लिंग करते हैं दुबारह भी अगर वो गोड़ा पॉजिटिव आता है उस बीमारी के लिए तो उसका साइसन दोलादे जायता है डीम के आदेसान उसार, सासन के आदेसान उसार उस गोड़े को यूथनाइज किया जाता है जिसको की प्रॉपर हाइजीन और सैनिटेशन मेंटेन करते हुए हम लोग उसको यूथनाइज करते हैं हमारे टीम दोरा उसको यूथनेस्टिय किया जाता है और उसमें बकायदा सारे लोग इन्वाल होते हैं, टीम पुरी जाती है उसमें एक घोडे का पुरा प्रोसेस होता इस प्रोसेस के अकॉर्डिंग जो है यह सब्सक्रा हाइजीन अपनाते हुए इसको हमें दफनाना है या मागना है मतलब ऐसा नहीं है कि बस मार दिया और उसको छोड़ दिया वह सब्सक्राइब जिन्दा प्रोसे इस बिमारी को फैला सकता है मरने के बाद में भी अगर उसके सो को भी प्रॉपर तरह से निस्तारित नहीं करते हैं तो वह बिमारी फैलाने के लिए प्रोल हो जाएगा इस बिमारी का बहुत ही इंपॉर्टेंस हमारे देश के उसमें दिया है क्योंकि दिल्ली हमारी अशल आपका थोड़ा देर पहले आपका प्रोग्राम को फुल कर रहे थे तो उसके अंदर हमने सुना था जब आप बता रहे थे आप एक बात कह रहे थे डॉक्रसाब कि उसके अंदर यह इस बिमारी से जो है लोग भी मर सकते हैं जो उनको चारा दे रहे हैं उनको उनको कैसे एफेक्ट कर सकता है इसके बारे बताईए जनोटिक डिजीज है जनोटिक यहां कि जो जानवर में पीमारे कुछ यसी बिमारिय में यह रहे हैं इसके बार उनके कॉंटक्ट में रहे कि आदमियों वह कर साल हैं वह करन नहीं और पको्छा पीमियो करा दे लिए और अगर तो यह से ऑग रहे प्रूप को नियुक्त को लग सकते हैं और अध्यू बार्टन को इसके बारे में इसके बारे में पूलनेस के लिए प्रवाइन से क्यों है तो सबसे पहले हमें यह पता होना चाहिए कि इस बिमारी फैलती कैसे है जो आपने ख्यूसन कुछ यह अच्चा बहुत भुट ही अच्छा च्वस्सन ल कि ढगा है कि आपने बहुत यह इंठाया दूसरा contact कैसे आयेगा? मसला हवा से भी विमारी आ सकती है जूसरा जानवर भाहा पर अगर भी और अगर जिस गोडे ने जिस जवह पानी पिया है खाना खाया है उसके उसी बरतन में दूसरा गोड़ा पानी खासके खायेगा तो भी यह, that is, contact basis ने, एक एरब़ॉन इन्सान हो गया, एक हो गया, contact basis में infection, तो उसके contact में लिए गोड़ा दूसरे के आसार इंकर है, और अगर खोरा किसी दूसरे इंसान के contact में आ रहा है, तो ये जानवर से जानवर में, जानवर से इंसान में और इंसान से इंसान में पहलने वाली बिमारी है अगर ये फीमिल गोडे में होता है और वो प्रेग्नेंट गोडी होती है तो उसके उसके बच्चे को हो सकता है दो कि वो उसके कॉंटेक्ट में आ रहा है किसी भी तरह से रहा है चेलियर्ड़क्र साफ बढ़ शुक्री आपने बड़ी मॉड़ी स्वालों का जवाब दी अब ने देखा यह ते हमारे साथ लुड़ साथ लुड़े लागे अगश्चा करें लागे या पशुपारण करते हैं उसे कारभार करते हैं तो इस बिमारे से अगए रही है जो सिपने टॉप सब में बताया उसेंटर तो ध्यांती जी है तो लिकट सम पशुची के सरले से संपर करके उसका रिवारण कराएं उसको दिखाएं और 100% कॉपरेट के रहे गवर्मेंट के साथ ताकि इस बिमारे से किसी की बहुत ना हो तो अबने दिख रहे हैं न्यूज ओप इंडिया ट्रोप